एक बड़ा अपराध करा है अपराधियों ने, एक समाज का बड़ा चेहरा खो दिया है।
मैं न्यूज़ चैनल के माध्यम से हिंदुस्तान के सभी लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूँ। क्षत्रिय हमेशा बलिदान देने के लिए ही बना है क्या इस देश में? हमारे बाप दादाओं ने हजारों साल बलिदान दिया, बलिदान देश हित के लिए, राष्ट्र हित के लिए, समाज हित के लिए किया। ऐसे जो समाज के कीड़े हैं वो हमारे समाज के बड़े चेहरे को मार दे रहे हैं। पुलिस आज भी शांत है, एवज में क्या चाहिए उनको? हमने सब कुछ दे दिया, मान सम्मान स्वाभिमान दे दिया, उसके बाद हमारे भाई को मार दिया गया। और मीडिया बंधुओं से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ, पुलिस प्रशासन से पूछे कि वो कर क्या रहे हैं। इनपुट था, करीब तीन साल से लगातार इनपुट था और सुरक्षा पे सुरक्षा मांग रहे थे। क्षत्रियों को बोला जाता है सभी सर्व समाज की बात करते हैं, क्षत्रिय हमेशा शस्त्र लेके लोगों की रक्षा किए हैं। आज क्षत्रिय इतना कमजोर अपने को महसूस कर रहा है कि हमको अपने सुरक्षा के लिए शस्त्र लाइसेंस और गनर मांगने की आवश्यकता पड़ रही है, क्योंकि सरकार ने हमें नपुंसक बनाया है। हम अभी टर्म से सरकार से मांग कर रहे हैं, हमें महाराणा प्रताप बप्पा राणा संगा बनने पर मजबूर ना किया जाए। कमजोर नहीं है समाज किसी भी स्तर पे। मैं बात कह रहा हूं कि जो जैसा चाहेगा, जो जिस भाषा में समझेगा उस भाषा में समझाने के लिए हमारे बाप दादा शुरू से तैयार हैं, हम भी तैयार हैं। और जो जिस तरीके से समझेगा, और सुनो, जेल में बैठ के और दुबई से और सिंगापुर से हत्या कराने वाले, तुम समय डेट तारीख डिसाइड कर दो। तुम्हें जिस भाषा में समझोगे, नहीं समझा दिया तो क्षत्रिय कुल में पैदा होना मेरे लिए कलंक का विषय होगा। तुम 24 घंटा अपने को बचा नहीं पाओगे। बताओ तुम्हारे अंदर कितना गूदा है, तुम्हारे अतड़ियों के रक्त को निचोड़ लिया जाएगा, यह भी मैं कहना चाहता हूं। तुम जेल से हत्या करवाते हो, मैं हूं, तुम टाइम बताओ। फेसबुक पे पोस्ट लिखते हो, मैं तुमको लाइव बोल रहा हूं, छोड़ो, बता दो जगह। निपटने के लिए मेरे समाज का एक बेटा बहुत है। मैं बार बार ये चीज कह रहा हूं आप लोगों से, और मैं सवाल खड़ा कर रहा हूं यहाँ के सरकार से। लोग कह रहे हैं सपा बसपा की, भाजपा की सरकार बन रही है, कांग्रेस की सरकार। भाई साहब, तीन साल से जो लोग लगातार मारने के लिए लगे हैं, दूसरे प्रदेशों से इनपुट मिल रहा है। अरे ऐसे लोगों को ना कहीं ताली बजाने के लिए छोड़ देना चाहिए, चिड़ियाघर में बैठे। इनको सरकार चलाने की आवश्यकता क्या है? इनको कहीं सरकार चलाने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे लोग सरकार चला सकते हैं, उनको पता ही नहीं आईपीसी सीआरपीसी होता क्या है, उनको विधान पालिका पता नहीं है, उनको न्यायपालिका पता नहीं है। वो फालतू की ड्रामेबाजी बतिया रहे हैं और ड्रामा करना शोभा नहीं दे रहा है। ऐसा ना हो कि बड़ा ड्रामा देश देखे। क्षत्रिय देश को आजाद करा सकता है, हमारे बाप दादाओं ने आजादी दिलवाई है। हमें गुलाम वाली भूमिका में खड़ा ना करें, नहीं तो हम अपने समाज की आजादी के लिए आगे आ जाएंगे।
क्षत्रिय युवक संघ गुजरात के अध्यक्ष भी हमारे साथ हैं, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
ये जो गोली चलाई गई है इन हत्यारों के द्वारा सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की छाती पे, वो सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की छाती पे नहीं, वो क्षत्रियों की छाती पे वो गोली मारी है। ये हत्या क्षत्रियों की हुई है और इसका जवाब एक लाख परसेंट दिया जाएगा। चूड़ियां हमने भी नहीं पहनी है। लोकतंत्र संविधान से चलता है, हम जानते हैं, पर संविधान होता तो ये बड़वे ऐसी हत्याएं थोड़ी करते। आज जेल में बैठ के हत्याएं हो रही है, देश प्रदेशों से हत्याएं हो रही है। मैं तो फौजी आदमी हूं, अब इनको जवाब प्रदेश में भी दिया जाएगा और जेल में भी दिया जाएगा। हम इंतजार कर रहे हैं ये सरकार, ये प्रशासन राजस्थान का क्या कर रहा है। हम तो केंद्र सरकार को खुला बोलना चाहते हैं कि विधानसभा आपने जीत ली, कोई बात नहीं, लेकिन लोकसभा जीत के दिखा देना। यदि न्याय नहीं मिला तो कैसे जीते हम देखते हैं। पूरे भारतवर्ष का क्षत्रिय लोकसभा में चुनाव में वोटों का बहिष्कार करेगा। ये वर्ड है मेरे, यदि न्याय नहीं मिला। इन बड़वों को गिरफ्तार करने की आवश्यकता क्या है? गोली मारो रे, फौजी आदमी बोल रहा है गोली मारो, एनकाउंटर करो और साफ सूत्रधार तक पहुंचो। ये क्या नाटक लगा रखा है भाई, क्या है ये? हिस्ट्री सीटर हत्याएं करते आ रहे हैं, इनको पाल रखा है आपने, क्यों पाला है रे? गोली मारो ना उनको। हमारी तो सीधी सीधी मांग है एनकाउंटर किया जाए और गैंग वॉर खत्म चाहिए साहब। राजस्थान में चल क्या रहा है, इस भारतवर्ष में क्या चल रहा है? मैं तो मोदी जी से विनती करता हूं कि आपने भारतवर्ष का नाम रोशन पूरे विश्व में कर दिया, लेकिन यहाँ के जो ये हमारे देश के आतंकवादी जो हमारे देश में पल रहे हैं, उनका भी तो एनकाउंटर करवा दो, जैसे योगी आदित्यनाथ जी कर रहे हैं ना उत्तर प्रदेश में। गंदगी साफ हो रही है साहब, गंदगी साफ करो। मैं तो सीधी सीधी बात करता हूँ साहब, फौजी आदमी हूँ, सीधा ठोकने की बात करता हूँ। आप नहीं ठोकोगे तो समाज ठोक देगा। और हम तो इंतजार कर रहे हैं, जिस तरह से मीटिंग होगी, जो भी मांगे हमें मनवानी है हम मनवा लेंगे, और जरूरत पड़ी तो हमें हमारे हाथों से भी कानून हाथ में लेने की आवश्यकता, हम हाथ लेके भी ये काम करेंगे।
देखिए।